तो गाइज अभी हम इमोजी से हॉलीडेज के नाम गेस करने वाले हैं और तुम लोग को एक पे एक मेरे को कमेंट का आंसर करना है क्योंकि तुम लोग को ग्रेड भी मिलेगा और हमेशा की तरह। तो चलो फिर ये पहला वाला देखो यार, ये मेरा one of the favourite holiday है। एक नई शुरुआत होती है हर इंसान की। भाई इससे ज्यादा हिंट तो मैं नहीं दे सकता क्योंकि ये काफी ईजी है यार तुम लोग के लिए। तो हर बार तुम लोग ग्रेड पा ही लेते हो, तो इसको देखो और फटाक फटाक से मुझे आंसर बता दो यार। लगता है सभी लोगों ने इसे कमेंट कर दिया है क्योंकि ये क्या है, ये पहला वाला तो यहाँ लिखा हुआ है कि ये न्यू है और ये दूसरा वाला कान है यानी कि ईयर, तो मिला देने में बन गया न्यू ईयर। न्यू ईयर की हॉलीडे यार, काफी बड़ी हॉलीडे होती है विंटर की और मजा आता है यार। नई शुरुआत होती है, नया साल होता है, नया रेजोल्यूशन सेट करते हैं। हालांकि वो रेजोल्यूशन हम कभी भी फॉलो नहीं करते, वो बात अलग है, उसे हम काउंट नहीं करेंगे, लेकिन सही है। वैसे तुम लोगों ने इस बार क्या रेजोल्यूशन सेट किया था वो तुम लोगों ने पूरा किया? आधा साल निकल गया है यार। तो चलो मेरे को कमेंट में बताना। चलो फिर अभी हम लोग नेक्स्ट वाला देखते हैं। ये भी काफी सिंपल ही है, एक हिंट दूं इसी से तुम लोग समझ जाओगे। मेरे को लगता है सभी लोग कमेंट कर देंगे कि ये जो फर्स्ट वाला था ना उसी के आसपास है। भाई ये बहुत ही ज्यादा बड़ा हिंट दे दिया है, अब तो लगता है सभी लोग कमेंट कर देंगे। तो मेरे को अच्छे से नीचे कमेंट में सभी लोग बता दो। लगता है सभी लोगों ने बता दिया है क्योंकि ये है सी और ये है कलाई यानी जिसे इंग्लिश में कहते हैं रिस्ट, और ये है रेड प्लेनेट यानी कि मार्स। तो मिला देने पे बन गया क्रिसमस। यस गाइस, क्रिसमस जो न्यू ईयर के पास ही आता है यार, तभी तो विंटर हॉलीडे इतना बड़ा हो जाता है। अगर क्रिसमस और न्यू ईयर सामने सामने नहीं होता तो यार अपना विंटर हॉलीडे भी नहीं होता। क्या ये भी तुम लोगों ने गेस कर लिया था? तो फटाफट से लाइक कर देना यार और सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन को ऑल पे रखो, तभी तो वीडियो आ गई तुम्हें पता चल जाएगा ना। तो चलो फिर अभी हम लोग ये थर्ड वाला देख लेते हैं। ये वाला हो सकता है तुम लोगों को थोड़ी सी टफ लग रही हो क्योंकि अपना इंडियन हॉलीडे नहीं है, क्योंकि ये इंडिया में इतना ज्यादा फेमस नहीं है जितना ये अमेरिकन कंट्रीज में है, वेस्टर्न कंट्रीज में है। तो थोड़ा सा दिमाग लगाओ इसमें, मैं ज्यादा हिंट तो क्या दूं, एक हिंट तो ये मैंने दे ही दिया। इसमें अंडों से भी थोड़ा ज्यादा रिलेटेड रहता है बच्चों के लिए, बस इससे ज्यादा मैं हिंट नहीं दे सकता भाई, बहुत ज्यादा हो गया है। अगर समझ में आ गया तो जल्दी जल्दी से नीचे कमेंट कर दो यार, समझ में आ जाएगा। लगता है यार काफी लोगों ने कमेंट किया है क्योंकि ये पहला वाला तो ई लिखा हुआ है और दूसरा वाला सितारा है यानी कि स्टार, तो मिला देने में बन गया Easter. Easter holiday. Yes guys, ये यूएस में, यूरोपियन कंट्रीज में बहुत फेमस है। ईस्टर हॉलीडे होता है जिसमें बच्चे लोग अंडे ढूंढते हैं, ऐसा कुछ उनका रिचुअल होता है, मुझे भी इतना ढंग से पता नहीं है। क्या ये भी तुम लोगों ने गेस कर लिया था यार? तो भाई अपने लिए ताली बजा देना यार। तो चलो फिर अभी अपने थर्ड वाला देखते हैं। ये अपना इंडियन हॉलीडे है यार, ये बहुत ही गजब की हॉलीडे है, पानी पानी हो जाता है इसमें। इससे ज्यादा मैं हिंट नहीं देने वाला, एकदम ईजी है यार। ये पहला वाला क्या है, इसे बस देखो, तुम लोगों को थोड़ा सा दिमाग लगाओ, समझ जाओगे यार, तुम जल्दी से समझ जाओ।
लगता है यार काफी लोगों ने कमेंट कर दिया है क्योंकि ये पहला वाला एक छेद है यानी कि होल, और ये है ई, तो मिला देने में बन गया होली। होली रंगों का त्योहार जिसमें पानी रंग सब यूज होता है यार। पानी थोड़ा कम यूज करना चाहिए, मैं पानी आजकल इतना यूज नहीं करता हूँ होली में, लेकिन भाई मजा बहुत आता है। क्या ये भी तुम लोगों ने गेस कर लिया था यार? तो चलो फिर अभी हम लोग ये नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। ये भी मैंने वेस्टर्न वाला एक लिया है, वहां पे बहुत जबरदस्त हॉलीडे होती है, बच्चे लोग को बहुत मजा आता है। रात में वो लोग घूमते हैं कॉस्ट्यूम पहन के। यस गाइस, ये तो मैंने बहुत ही बड़ा हिंट दे दिया है, इससे ज्यादा हिंट मैं दूंगा तो यार तुम लोग तो एकदम ही जल्दी जल्दी से कमेंट कर दोगे यार। थोड़ा तो सोचो यार, बहुत ही इजी है। ये देखो, ये पहला वाला हाथ वेव कर रहा है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, और दूसरा वाला भी तुम लोगों को समझ में आ ही रहा है। तो बस सोचो, थोड़ा सा मिलाओ, तुम लोगों को समझ में आ जाएगा। तो फटाफट से कमेंट कर दो। लगता है काफी लोग समझ गए क्योंकि पहला हिंट ही मैंने जो दे दिया था उसी से हो जाएगा। ये है पहला वाला हाथ हिला रहा है यानी कि हेलो बोल रहा है, यहाँ पे लिखा है विन, तो हो गया हैलोवीन। हैलोवीन की हॉलीडे, बच्चे लोग कॉस्ट्यूम पहन के टॉफी लेने के लिए दूसरों के घर में जाते हैं, काफी मजेदार होता है ये भी इवेंट, मैंने देखा है यूट्यूब पे। क्या ये भी तुम लोगों ने गेस कर लिया था यार? वैसे तुम लोग हैलोवीन इंडिया में भी कभी ट्राई करे हो क्या? मैंने सुना है होता है कुछ कुछ जगह में, लेकिन मैंने कभी देखा नहीं है। तुम लोगों ने देखा है तो मेरे को जरूर से बताना। फिर अभी हम लोग नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। ये भी अपना इंडियन हॉलीडे है और काफी जबरदस्त हॉलीडे है ये। मेरे को इस फेस्टिवल का सबसे ज्यादा इंतजार रहता है, हमारा इंडिया का सबसे बड़ा फेस्टिवल है ये। इससे ज्यादा हिंट मैं नहीं देने वाला क्योंकि तुम लोग सब जानते हो ये कौन सा वाला हॉलीडे। अगर मैंने इतना सा बोल दिया है तो उससे भी, वैसे भी इमोजी भी काफी सिंपल है तो तुम लोग सब कमेंट कर ही दोगे, मुझे अच्छे से पता है। तो भाई जल्दी जल्दी से सभी लोग एक साथ कमेंट कर दो। भाई लगता है सभी लोगों ने कमेंट कर दिया है क्योंकि ये लिखा है डी और ये है एक दीवार यानी कि वॉल, और ये हो गया ई, तो मिला देने में बन गया दिवाली। यस गाइस, दिवाली मुझे सबसे ज्यादा इंतजार रहता है दिवाली का। लाइट्स का त्योहार है यार, फटाके फटाके फोड़ते हैं, बहुत मजा आता है। लोग बोलता है पॉल्यूशन मत करो, लेकिन ये एक दिन दिवाली का होता है, उसमें फटाके फोड़ने में पॉल्यूशन हो गया। पूरे दिन सब लोग गाड़ी वाड़ी चलाते हैं, उसमें पॉल्यूशन नहीं होता। ये सब खाली ना अपना फेस्टिवल रोकने के लिए बोला जाता है, लेकिन जो भी हो फटाखा थोड़ा कम फोड़ो, लेकिन फोड़ो जरूर, नहीं तो अपना कल्चर ही खत्म हो जाएगा यार। कि ये भी तुम लोगों ने गेस कर लिया था यार, तो मेरे को फटाफट से बताना कमेंट में। तो चलो फिर अभी अपन नेक्स्ट वाला देखते हैं। ये वाला हॉलीडे अपनी इंडिया की शान है। इस दिन सबसे बड़ी खुशी हुई थी सभी इंडियंस को। इस चीज को 70 से 80 इयर्स के बीच में हो चुके हैं, मैं एग्जैक्ट नहीं बता रहा हूँ, नहीं तो भाई सब कुछ ही ऑब्वियस हो जाएगा। इतना ज्यादा सुनने के बाद तो तुम लोग को समझ में आ गया होगा कि ये क्या चीज का हॉलीडे है। स्कूल में भी काफी ज्यादा सेलिब्रेट किया जाता है इसे। हॉलीडे होने के बावजूद भी हम लोग स्कूल में जाते हैं। हाँ, ये एक बहुत बड़ा हिंट है जो मैं तुम लोगों को दे सकता हूँ। तो भाई अब बता दो मेरे को, सभी लोग बता दो।
भाई लगता है इतने सारे हिंट के बाद तो सभी लोग बता दिए होंगे यार, क्योंकि ये क्या है, ये इंडिया है, ये है पेन और ये डांस, तो मिला देने में बन गया इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस डे, अपनी इंडिया की आजादी यार। सबसे ज्यादा खुशी हुई थी हर एक इंडियन को। हम लोग जाते हैं स्कूल में, हमारी परेड होती है, फ्लैग होस्टिंग होती है यार, मुझे तो लड्डू में मिलता था यार, उसी का तो वेट रहता था। स्कूल वाले ऐसे तो कुछ देते नहीं थे भिखारी कहीं के, कम से कम एक इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे पे कुछ देते थे। क्या ये भी तुम लोगों ने गेस कर लिया था यार? तो चलो फिर अब ये नेक्स्ट वाला बता दो। ये तो तुम लोग देख के ही समझ गए होगे, मैं अच्छे से जानता हूँ, फर्स्ट वाला फोटो देख के ही समझ गए होगे। अगर कोई नहीं समझाना तो भाई मैं क्या ही बोलूं, सभी लोग मेरे को कमेंट में बता दो, मैं कुछ नहीं बोलने वाला। भाई लगता है सभी लोगों ने कमेंट कर दिया है, क्योंकि ये शिव जी, ये है रात और ये लिखा है री, तो मिला देने में बन गया शिवरात्रि। यस गाइस, शिवरात्रि यार, भोले बाबा का दिन। मैं तो व्रत भी रखता हूँ शिवरात्रि के दिन, क्या तुम लोग भी व्रत रखते हो मेरे को बताना। उसी दिन हम लोग एक साबूदाना की खिचड़ी भी खाते हैं, बहुत मजा आता है मेरे को। यस गाइस, क्या ये भी तुम लोगों ने गेस किया था मेरे को बताना। अभी हम लोग नेक्स्ट वाला देखते हैं। इसकी हॉलीडे नहीं होती है, लेकिन ये ना कपल्स के लिए एक हॉलीडे टाइप ही है। वो लोग का पूरा दिन ना पागल की तरह गुजर जाता है। भाई कपल बोलने के बाद तो तुम लोगों को समझ में आ गया होगा कि किन लोगों का दिन है। तो भाई जल्दी जल्दी से कमेंट कर दो, वैसे भी तुम लोगों को देख के समझ में आ ही जाएगा। देखो ये पहला वाला है दीवार यानी कि वॉल, ये है एन, ये है गले का टाई और ये एन, तो मिला देने पे बन गया वैलेंटाइन, वैलेंटाइंस डे, कपल्स का हॉलीडे। हम सबका तो नहीं होता, हम सिंगल लौंडों का तो क्या ही होगा, लेकिन भाई कपल लोग बहुत मजे करते हैं, बहुत बुरा लगता है देख के। गाइस के ये भी तुम लोगों ने गेस कर लिया था तो फटाफट से मेरे को बताना, और आज का तुम लोग का स्कोर कितना रहा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ जल्दी से। और क्या तुम लोगों ने गेस the job वाली वीडियो देखी थी, कितने जॉब तुम लोगों ने गेस किए थे, वो यहाँ पे स्क्रीन पे आ रही है, उसे जाके देखो यार, जॉब्स भी तो तुम लोगों को पता होना चाहिए। चलो हम लोग मिलते हैं उस वीडियो में, बाय बाय।